Hello student, good morning बेटा, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने YouTube channel Skosalia education में। और बेटा आज हम पढ़ रहे हैं हमारी थर्ड क्लास की इंग्लिश का ninth chapter bugs. Bugs means होता है बेटा कीट पतंगे, छोटे छोटे कीड़े जो होते हैं ना, कुछ बल्ब के पास घूमते हैं, कुछ थोड़े वैसे बारिश के मौसम में आ जाते हैं, इनको बोलते हैं, जैसे कॉकरोच वगैरह, तितली वगैरह जो भी होती है, इन सबको bugs ही कहते हैं। तो देखते हैं यहाँ पे, look at the picture of the bugs and name them. नीचे कुछ bugs की पिक्चर दे रखी है और उनके नेम लिखने हैं तुम्हें। You may choose the names from the given box. जो नीचे बॉक्स दे रखा है ये वाला, इसमें से भी तुम कह रहा है कि छांट सकते हो अगर तुम्हें नहीं पता है तो। Cockroach, lady bug, grasshopper and butterfly. तो देखो इनमें से ये क्या है, इसको तो तुम सभी जानते हो, है ना, जानते हो ना, क्या है? बटरफ्लाई, ठीक है, तितली। ये क्या है बेटा? लेडी बग कहते हैं इसको, देखा बहुत है ये तुमने, है ना, लेकिन इसका नाम हो सकता है नहीं भी पता होगा। तो ये है लेडी bugs. इसको क्या कहते हैं, इसको जानते हो, कॉकरोच। डर लगता है ना कईयों को तो, हाँ, लेकिन कुछ शरारती होती है वो इसको भी पकड़ लेते हैं। ग्रास होपर, ये कीड़ा जो घास में पाया जाता है, बहुत ज्यादा दिखता है बारिश के मौसम में, ठीक है ना, इसका नाम है grasshopper. Which of these bugs do you see in and around your home और स्कूल। हाँ, तो इनमें से कौन से ऐसे हैं जिनको तुम अपने घर पे या स्कूल में देखते हो? तो कौन से बेटा, लगभग सारे ही दिखते हैं तुम्हें ये, है ना, कोई घर में दिख जाता है, कोई स्कूल में दिख जाता है, है ना। Which of these bugs do you like और डिसलाइक एंड वाई। इनमें से कौन सा तुझे पसंद है, कौन सा पसंद नहीं है, तो क्यों नहीं पसंद है या क्यों पसंद है। तो कौन सा पसंद है? तितली पसंद है सभी को, होगी ना, मुझे तितली पसंद है, आपको क्या पसंद है आप बता देना। मैंने लिखा है बटरफ्लाई, तितली, because its colour are beautiful, क्योंकि ये अलग अलग रंगों की होती है और ये हमें बहुत अच्छी लगती है ना। अब बेटा ये अपनी एक पोएम है bugs के ऊपर छोटी सी, इसको हम पढ़ लेते हैं। I like bugs, black bugs, green bugs, bad bugs, mean bugs and kind of bugs. तो यहाँ पे पोइट कह रहा है, कवि कह रहा है कि I like bugs, मुझे कीड़े पतंगे, कीट पतंगे पसंद हैं। ब्लैक bugs काला बग, ग्रीन बग हरा बग, हरा कौन सा होता है? ग्रास ऊपर होता है ना, घास के सा रंग का ही होता है। बैड bugs बुरे बैग, बुरे कीट पतंगे, मीन बैग गंदे जो अच्छे नहीं है, है ना, वो bugs and any kind of the bugs, किसी भी प्रकार के कीड़े हों मुझे अच्छे लगते हैं।
A bug in a rug. Rug क्या होता है? फटे पुराने जो कपड़े होते हैं, कपड़ों में भी होते हैं ना, तो कपड़ों में रहने वाला बग, कीट पतंगे। A bug on the grass, घास पर रहने वाला कीट। And a bug on the sidewalk, sidewalk means पगडंडी, चलने के लिए जो रास्ता होता है उसको बोलते हैं पगडंडी पर पाए जाने वाला कीट। A bug in a glass, और ग्लास में कई बार हमारे बर्तनों में भी चढ़ जाते हैं ना ये, हाँ, तो ग्लास में पाए जाने वाला बग। ये देखो गिलास लिए खड़ा है, इसके अंदर भी है एक, है ना। I like bugs, और मुझे bugs, मुझे कीट पतंगे पसंद हैं। राउंड बग, गोल बग। शाइनी बग, चमकीला, कुछ कुछ चमकीले होते हैं ना, जैसे तितली वगैरह है ना। फैट बग, मोटे बग, मोटे मोटे भी होते हैं। बग्गी bugs, यानी कि बहुत सारे bugs का, कीट पतंगों का झुंड। बिग bugs, बड़े बग। लेडी bugs, मादा कीट पतंगे। I like bugs, मुझे सारे ही कीट पतंग पसंद हैं। ये कह रहा है यहाँ पे किसी भी तरह के bugs हों, चाहे बिग हो, फैट हो, राउंड हो, शाइनी हो, सब मुझे पसंद है। चाहे वो कपड़ों में रहते हों, चाहे घास में, चाहे पगडंडी पे या गिलास पे, उनको तो सभी प्रकार के bugs पसंद है। और इनके लिखने वाले कौन है, पोइट कौन है बेटा? मार्गरेट वाइज ब्राउन। ये एक इंग्लिश कवि है और इसने ये पोएम लिखी है, ठीक है बेटा। यहाँ पे हम कर लेते हैं इनके word meaning. Bug, bug means क्या होता है? अभी बताया था मैंने, कीड़ा, छोटा कीड़ा जो होता है, कीट। Means, mean means unkind, poor quality of appearance in, मतलब बहुत गंदा सा ऐसा जो होता है वो होता है मीन्स, नीच, दुखी, बुरा जो भी होता है वो। रग, रग मीन्स बोरी वगैरह या फटे पुराने जो कपड़े होते हैं ना उनको कहते हैं। साइड वाक, फुटपाथ, शाइनी, चमकीला। लेडी बग मतलब एक प्रकार का कीट ही है, जो पीछे दिखाया था ना छोटा सा रेड रेड सा, और उसमें ब्लैक ब्लैक सी डॉट सी होती हैं, वो वाला। अब आगे हम कर लेते हैं इसका अभ्यास। Based on the poem write the following about the bugs. Bugs के बारे में ही लिखना है। कलर, बग के कलर कैसे कैसे, जो पीछे जो इसमें आया है हमारे लेसन में, ब्लैक और ग्रीन आया ना, ब्लैक बग ग्रीन बग है ना, तो ये इनके कलर दो प्रकार के बताए हैं। शेप एंड साइज, कि उनकी आकार और साइज प्रकार किससे किसके, मतलब कि तो मोटा छोटा या भाई लंबा पतला, इस तरह से बताना है। तो यहाँ पे कैसा कैसा bugs आया, round bug, fat bug, big bug, है ना, आया था ना। और एक ये जैसे शाइनी आया था, तो शाइनी बेटा हम इसमें नहीं लिख सकते, चमकदार है, तो ये शेप और साइज नहीं है, ठीक है।
Place where they are found, और कौन कौन सी जगह पे ये bugs पाए जाते हैं, कीट पतंग पाए जाते हैं बेटा, कीड़े। इन ए रग, बोरियों में, फटे पुराने कपड़ों में, है ना। इन दी ग्रास, घास में। ऑन the side walk, footpath पर। इन द ग्लास, और गिलास में। इसमें पोएम में यहाँ यहाँ का जिक्र आया बेटा, इसलिए हमने इन्हीं प्लेसेस का नाम लिखा है। वैसे तो और भी कहीं मिल जाते हैं हमें, है ना, दीवारों के अंदर भी, नालियों में भी, कहीं भी मिल जाएंगे, लेकिन जो बुक्स में जिक्र आया है जिन स्थानों का, वो हमने यहाँ पे लिख दिए हैं। Does the poet like all the bugs, क्या पोएट को सभी bugs पसंद हैं? Which line shows his liking for the bugs, की उनकी बग के प्रति जो पसंद है उसको बताने वाली लाइन कौन सी है? उसको तो कह रहे हैं ना, वो तो मुझे सभी पसंद है, क्या कौन सा? Yes, poet likes all the bugs. Poet सभी bugs को पसंद करता है, सभी कीट पतंगों को पसंद करता है, सभी कीट पतंगे उसे अच्छे लगते हैं। The line क्या, I like bugs shows this, और लाइन जो बोली गई है ना, I like bugs, कि मुझे bugs पसंद है, इससे हमें पता चलता है कि पोएट को सभी bugs पसंद हैं। Yes, are you afraid of bugs, कि क्या तुम bugs से डरते हो? एंड if yes why, डरते हो तो क्यों? तो बेटा कुछ बच्चे डरते हैं ना, तो वो लिखेंगे yes because some bugs can bite us. कुछ कुछ ऐसे bugs जो हमें काट लेते हैं भाई। और कुछ ऐसे भी बच्चे हैं जो नहीं डरते हैं, और जो नहीं डरने वाले हैं वो लिखेंगे यहाँ पे no because bugs are very small. उनको डर क्यों नहीं लगता भाई? उनको लगता होगा कि छोटा सा जीव है, ये क्या काटेगा, छोटे होते हैं, so they can not harm me, वो मुझे हार्म नहीं कर सकते, यानी कि हम मेरा नुकसान नहीं कर सकते। जो निडर हैं वो ये अपना तर्क दे देंगे, और जो डरते हैं उनसे वो कहेंगे भाई काट जाएगा, इसलिए मुझे bugs से डर लगता है। तो जो तुम्हें पसंद हो वो वाला आंसर लिख देना तुम। ये दोनों अलग अलग हैं, दोनों एक साथ नहीं लिखने बेटा, ठीक है। या तो ऊपर वाली लाइन लिखोगे या नीचे वाली लिखोगे, ठीक है। Match words in the big circle their opposite in the small circle. ये तो बड़ा सर्कल है और इसके चारों ये छोटे सर्कल बनाए हुए हैं। कह रहे हैं कि बिग सर्कल में वर्ड्स लिखे हुए हैं और उनका अपोजिट इनमें लिखा हुआ है, तो वहां से मैच करना है। तो सबसे पहले लिखा हुआ है बिग ट्री, बड़ा पेड़। बिग का क्या होगा? स्मॉल ट्री, तो यहाँ इससे मिला रखा है इसने। उसके बाद है स्ट्रेट रोड, सीधा रोड, और यहाँ लिख रखा है देखो कर्व्ड रोड। कर्व मतलब सब मुड़ा हुआ रोड जो होता है, कर्व के आकार का, सर, हाफ सर्कल जिसको बोलते हैं ना, उसको कर्व बोलते हैं, ऐसे यूं वाला। तो कर्व रोड हो जाएगा इसका स्ट्रेट का opposite curved. Tall boy, tall का शॉर्ट, तो यहाँ आ गया शॉर्ट बॉय। फैट कैट, मोटी बिल्ली, फैट का थिन। तो यहाँ पे चार वर्ड हमारे आए हैं जिनके हमें अपोजिट वर्ड्स लर्न करने, जैसे बिग का स्मॉल, स्ट्रेट का curved, tall short, fat thin, और बाकी तो अगला है वो तो लिखे रहेंगे इसके साथ ही, ठीक है। Look at the picture and circle the correct word. यहाँ पिक्चर को देखोगे और इधर करेक्ट जो वर्ड है उसको सर्कल करोगे। One has done with for you. A blue red ball, blue या रेड, कैसी बॉल है ये? रेड है, इसलिए रेड को सर्कल कर रखा है यहाँ पे। आगे ये क्या है? ग्रास है। ग्रीन येलो ग्रास, कैसी होती है ग्रास? ग्रीन होती है, तो यहाँ ग्रीन को सर्कल कर दिया हमने, ग्रीन ग्रास। ये डॉग कैसा है? ब्लैक है ना। ए ब्लैक वाइट डॉग, कैसा है ये? ब्लैक, तो हमने ब्लैक को ही सर्कल कर दिया है। आगे ए चाइल्ड प्लेइंग या रीडिंग, बच्चा क्या कर रहा है? ये पढ़ रहा है क्या? नहीं, बॉल से खेल रहा है ना, तो a child playing. A girl crying या लाफिंग, क्राइंग मीन्स होता है रोना और लाफिंग मीन्स हंसना, तो ये क्या कर रही है? हंस रही है, इसलिए ए गर्ल लाफिंग, ठीक है।
तो बेटा लेसन में bugs को ये डिस्क्राइब करने वाले कौन कौन से शब्द आए हैं जो बग के बारे में बताते हैं कि कैसे bugs होते हैं। Round, shiny, lady bug, fat, big and buggy bug means बहुत सारे बग का झुंड। तो ये सारे bugs के बारे में बताने वाले शब्द हैं कि bugs किस प्रकार के होते हैं, हैं वो बताए गए हैं। ये हमने यहाँ पे लिख दिया है, ठीक है बेटा।
Pick out from the poem the word that have been used to describe bugs, कि bugs को बताने वाले कीटों के यहाँ पे उनको कौन से शब्द हैं जो उसको डिस्क्राइब करो, उसकी विशेषता बता रहे हैं, वो तुम्हें यहाँ पे लिखना। देखो बीच में bugs लिखा हुआ, इधर ये खाली था, मैंने लिख दिए हैं, ठीक है बेटा। लेसन में bugs को ये डिस्क्राइब करने वाले कौन कौन से शब्द आए हैं जो बग के बारे में बताते हैं कि कैसे bugs होते हैं। Round, shiny, lady bug, fat, big and buggy bug means बहुत सारे बग का झुंड। तो ये सारे bugs के बारे में बताने वाले शब्द हैं कि bugs किस प्रकार के होते हैं, हैं वो बताए गए हैं। ये हमने यहाँ पे लिख दिया है, ठीक है बेटा।
अब बेटा इसी के साथ इस वीडियो को यहीं पे समाप्त करते हैं और आगे का जो बचा हुआ अभ्यास है उसको हम करेंगे अपनी अगली वीडियो में, ठीक है। Thank you.